में वाच्य से कई सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए, जो वाच्य होता है ना, ये कुछ नहीं है, ये वाक्यों का एक प्रकार होता है और इसमें आपको बस ये पहचानना होता है कि इसमें कर्ता की प्रधानता है, कर्म की प्रधानता है या फिर इसमें भाव की प्रधानता है। तो बस इसी के आधार पर वाच्य यानी कि वाक्यों का वर्गीकरण किया जाता है। तो वाच्य किसे कहते हैं? देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो आपकी डेफिनेशन है वो अगर देखी जाए तो इस प्रकार से बनेगी कि क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि किसी वाक्य में कर्ता, कर्म या फिर भाव में किसकी प्रधानता है, उसे वाच्य कहते हैं। समझ गए आप? कर्ता, कर्म या फिर भाव में जिसकी प्रधानता होगी उसे ही वाच्य कहेंगे। तो यहाँ पर अब आप समझ गए होंगे कि वाच्य वाक्यों का प्रकार है जिसमें प्रधानता के आधार पर उसे कर्ता, कर्म या फिर भाव के आधार पर तीन प्रकार में बांटा गया है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो वाच्य के भेद हैं वो तीन माने गए हैं। कौन-कौन से हैं? एक है आपका कर्तृवाच्य, दूसरा है कर्मवाच्य, तीसरा है भाववाच्य। कुछ एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बस आप ये समझिए कि अगर आप इंग्लिश पढ़ते समय एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस को पढ़े हैं तो आपको वाच्यों को समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। देखो फ्रेंड्स, जो एक्टिव वॉइस होता है वो कर्तृवाच्य में आता है और जो पैसिव वॉइस होता है वो कर्मवाच्य में। एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे अगर हम एक्टिव वॉइस को देखें तो उसका एक एग्जाम्पल बनेगा, the watchman opens the door. इसमें आप देख रहे होंगे कि जो आपका कर्ता है यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है वॉचमैन, ये जो है इस पूरे सेंटेंस को, पूरे वाक्य में यही प्रधान है, ठीक है, यही लीड कर रहा है इस पूरे वाक्य को। तो यहाँ पर ये कर्तृवाच्य माना जाएगा। हिंदी में इसे क्या कहेंगे आप? इसे आप कर्तृवाच्य कहेंगे। और अगर यही जो आपका सेंटेंस है, ये जो आपका वाक्य है, इसको आप पैसिव वॉइस में बदल दें, तब आप इसे लिखेंगे the door. अब डोर यहाँ पर आपका प्रधान हो गया इस पूरे सेंटेंस में। तो the door is opened by the watchman, ठीक। तो यहाँ पर बाय the, by शब्द का प्रयोग हो रहा है। तो ध्यान से देखिएगा कि अगर कोई हिंदी का एक वाक्य है जिसमें ने का प्रयोग हो रहा है, ठीक है, ने का प्रयोग हो रहा है, तो वो आएगा आपका कर्तृवाच्य में। ध्यान दीजिएगा, और अगर उसमें से या द्वारा का प्रयोग हो रहा है तो वो आ जाएगा आपका कर्मवाच्य में, ठीक। और अगर वो भाव प्रधान है तो वो आ जाएगा आपका भाववाच्य में। असल में भाववाच्य को पहचानना सबसे आसान है। कैसे? क्योंकि अक्सर जो भाववाच्य शब्द होते हैं, जो वाक्य होते हैं, उसमें नहीं का प्रयोग किया जाता है। 99% जो आपके यहाँ पर सेंटेंस होंगे उसमें नहीं का प्रयोग होता है। आगे थोड़ा सा देखिए, आप बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस यहीं से आपका ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो एक ही वाक्य में कर्ता, कर्म और क्रिया को अगर आप पहचान सकते हैं तब आपके लिए हिंदी व्याकरण को समझना बहुत ही आसान हो जाता है। एक वाक्य लेते हैं, वेदांत फल खाता है। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कर्ता, कर्म और क्रिया की पहचान आप कैसे करेंगे। जैसे वेदांत फल खाता है, ये आपका एक वाक्य हो गया। अब यहाँ पर अगर आपको पहचानना है कि कर्ता कौन है इस वाक्य में, तो आप प्रश्न करेंगे कौन फल खाता है, तो उत्तर आएगा आपका वेदांत। तो वेदांत आपका क्या हो गया, कर्म, अ, कर्ता हो गया, ठीक। कौन फल खाता है, वेदांत खाता है। वेदांत आपका सब्जेक्ट हो गया या फिर कर्ता माना जाएगा। अगर ये प्रश्न आए कि वेदांत क्या खाता है, तो वेदांत फल खाता है, तो फल ही यहाँ पर कर्म है, ठीक। और वेदांत फल का क्या करता है, तो खाता है, ये क्रिया हो गई। तो कर्ता, कर्म और क्रिया को आप एक बार ठीक से पहचान लिए तो फिर व्याकरण समझना बहुत ही आसान हो जाता है। आगे देखिए, कर्तृवाच्य के बारे में कुछ एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि सीता पत्र लिखती है। कौन पत्र लिखता है? सीता। तो इस पूरे सेंटेंस में, इस पूरे वाक्य में सीता प्रधान है, यानी कि कर्ता प्रधान है, तो यह कर्तृवाच्य माना जाएगा। रमेश लेख लिखता है। कौन लेख लिखता है? रमेश। तो यह जो आपका वाक्य है यह भी कर्तृवाच्य होगा। लड़के पत्र लिखते हैं। लेकिन अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल ऐसे दूं कि पतंग उड़ती है, ठीक, पतंग उड़ती है, तो फिर क्या ये कर्तृवाच्य होगा? कौन उड़ता है? पतंग उड़ती है। तो पतंग उड़ती है, यहाँ पर पतंग यानी कि यही कर्ता है, लेकिन यह निर्जीव है। तो अगर कर्ता जो है वो निर्जीव है तब वहाँ पर कर्तृवाच्य नहीं होगा, वो क्या बन जाएगा? वो कर्मवाच्य माना जाता है, ठीक है। तो कर्ता जब तक सजीव है तभी तक वो कर्तृवाच्य होगा, कर्ता जैसे निर्जीव होगा वो कर्मवाच्य में बदल जाता है।
तो अब आपको कर्तृवाच्य को पहचानना आसान हो गया होगा। इसके बाद बात करेंगे कर्मवाच्य के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको अभी एग्जाम्पल के माध्यम से समझाया कि अगर आपको कर्म को पहचानना है तो आप क्या करेंगे, अभी अभी मैंने आपको बताया था कि कर्म को पहचानने के लिए आप जो प्रश्न करेंगे, वेदांत क्या खाता है, तो कर्म है कि फल, ठीक है। तो यहाँ पर क्रिया के जिस रूप में कर्म की प्रधानता पाई जाती है, ध्यान दीजिएगा कि यह अंग्रेजी में बिल्कुल पैसिव वॉइस के समान ही ये वाक्य होते हैं। तो कर्म की प्रधानता होती है इसमें, ठीक है। कर्म की प्रधानता जैसे कि फल किसके द्वारा खाया जाता है, तो जो व्यक्ति है उसके द्वारा खाया जाता है। तो यहाँ पर कर्म की प्रधानता पाई जाती है, इसीलिए इसे कहते हैं कर्मवाच्य। एग्जाम्पल देखिए, राहुल से पत्र लिखा जाता है, यहाँ पर से या द्वारा हो सकता है, राहुल के द्वारा पत्र लिखा जाता है, तो पत्र प्रधान है इसमें। तो यह हो गया आपका कर्मवाच्य, ठीक है। तो जैसे कि रमेश द्वारा गाना गाया जाता है, तो गाना प्रधान है, किसके द्वारा गाया जाता है, रमेश के द्वारा। तो इस प्रकार से आप पहचान सकते हैं कि अगर वाक्य में से या द्वारा है, मैं आपको दोबारा से बताता हूँ, अगर वाक्य में ने है तो फिर वो बदल जाता है किसमें, कर्तृवाच्य में। अगर से या द्वारा है तो वो बदल जाएगा कर्मवाच्य में, और वहीं पर अगर वाक्य में नहीं है तो वो आता है भाववाच्य में। जैसे कि क्रिया के जिस रूप में भाव की प्रधानता होती है, ठीक। अंग्रेजी में इसे कहेंगे आप इम्पर्सनल वॉइस, समझ गए आप, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस और इम्पर्सनल वॉइस, बस यही हम पढ़ रहे हैं हिंदी में, ठीक। तो जैसे कि सीता से बैठा नहीं जाता है, अब देखो यहाँ पर नहीं आ गया और भाव क्या है, सीता से बैठा नहीं जाता है, मतलब यह एकमात्र भाव है, ठीक है। सुरेश से गाया नहीं जाता है, मुझसे खाया नहीं जाता है, मोहन से टहला नहीं जाता है, मतलब यहाँ पर काम नहीं हो रहा है, बस एक चीज़ बताई जा रही है, एक भाव बताया जा रहा है कि ऐसा संभव है, ऐसा होता है, ठीक है। तो अगर इस प्रकार का कोई वाक्य है तो वो बनेगा क्या, भाववाच्य, ठीक है। इसमें भाव की प्रधानता होती है। तो दोस्तों बस एग्जाम में इसी प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, उसमें आपको कर्मवाच्य, कर्तावाच्य और भाववाच्य आपको पहचानना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये जो पीडीएफ है ये मिल जाएगी आपको Telegram channel IAS PCS master class पर, एक बार जाकर इसे दोबारा से पढ़ लें और उम्मीद करता हूँ किसी के साथ आप बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे कि वाच्य क्या है, वाच्य के भेद कितने होते हैं और इनको कैसे आप पहचानेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.